Hi guys, welcome back to my channel. Guys, आज हम आपको Pramood dalai की खतना स्टोरी सुनाने जा रहे हैं। तो स्टोरी स्टार्ट करने से पहले आप सब मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारे हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। स्टोरी अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर कीजिएगा और आप सबके पास भी कोई स्टोरी हो तो आप अपनी स्टोरी हमें ईमेल कर सकते हैं। ईमेल में हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐड कर देंगे तो आप वहाँ से चेक करके हमें ईमेल कर सकते हैं। तो चलिए Pramood dalai की स्टोरी स्टार्ट करते हैं। प्रमोद और उसकी पूरी फैमिली गर्मी की छुट्टी में गांव गए थे। ये तब की बात है जब प्रमोद आठ से नौ साल का था। गांव में उस टाइम बाथरूम नहीं होता था। नहाना होता तो तालाब और बाथरूम जाना होता तो खेत में जाना होता था। इसलिए सब सुबह सुबह मिलकर खेत जाते थे। और जब भी प्रमोद और उसकी फैमिली गांव जाती थी तो गांव की औरतों के साथ प्रमोद की बड़ी मम्मी, चाची, सिस्टर्स और बच्चे भी जाते थे। बाथरूम खेत में और धोने के लिए नदी यानी तालाब में जाना पड़ता था। प्रमोद और उसके भाई बहनों को आदत नहीं नहीं थी, इसलिए प्रमोद की बड़ी मम्मी भी साथ में जाती थी ताकि सब बच्चों को क्लीन करवा कर घर ला सके। एक दिन संडे का संडे था, सब सो रहे थे। प्रमोद की मम्मी उठी और सबको बोला खेत चलने को, लेकिन कोई नहीं उठा। सिर्फ प्रमोद और उसकी कज़न सिस्टर उठे और मम्मी के साथ गए। बाहर बाकी गांव की भी कुछ औरतें वेट कर रही थी। फिर सभी लोग गए और फिर अपनी अपनी जगह जाकर बैठ गए। छोटा होने के कारण प्रमोद भी वहीं बैठ गया। प्रमोद पूरा नंगा होकर बैठ गया था और उस टाइम उसका खतना भी हो गया था। प्रमोद बाथरूम कर रहा था तो एक औरत की नज़र प्रमोद के प्राइवेट पार्ट पर पड़ी, तो उन्होंने प्रमोद की मम्मी से पूछा कि इसकी नूनू की चमड़ी खुली क्यों है। इस पर प्रमोद की मम्मी ने कुछ नहीं बोला, बस इतना कहा कि बाद में बताऊंगी। फिर सब तालाब गए और प्रमोद की मम्मी ने उसे क्लीन करके पैंट पहनाई। पैंट पहनाते टाइम सब औरतें प्रमोद के प्राइवेट पार्ट को देखकर देख रही थी और आपस में बात कर रही थी कि ये इसका कैसे चमड़ी नहीं है, क्योंकि गांव की औरतों को नहीं पता था कि सरकमसीजन क्या होता है। फिर सब लोग वहीं नदी के किनारे दातुन करने बैठ गई और वहीं सब प्रमोद की मम्मी से पूछने लगी, हमारे बेटे का तो चमड़ी है पर आपके बेटे का क्या हुआ। तब प्रमोद की मम्मी ने बताया कि ये जो चमड़ी हटाने का प्रोसेस है उसे खतना या सरकमसीजन कहते हैं और ये मुस्लिम में ज़्यादा होता है। तो सबने पूछा, हम तो हिंदू हैं, हमें इसे क्यों कराएं, हम इसे क्यों कराएं। तब प्रमोद की मम्मी ने सबको बताया कि इसे कराने से infection, urine infection, S T D, H I V नहीं होता है।
उसके बाद सब ब्रश करके चली गई। फिर शाम को कुछ औरतें प्रमोद के घर आईं और उन लोगों ने प्रमोद की मम्मी से पूरी जानकारी ली कि सर्जरी कहाँ होता है और इससे कोई निशान तो नहीं होता है। प्रमोद की मम्मी ने सब डिटेल में बताया और कहा कि अगर करवाना है तो हमारे सिटी में चलो, वहीं करवा देंगे। उसके बाद जब गर्मी की छुट्टी से प्रमोद और उसकी फैमिली वापस सिटी आए तो कुछ महीनों, महीने बाद चार औरतें अपने बच्चों को लेकर आई सर्जरी के लिए और सभी प्रमोद के गांव के तीस परसेंट और अभी प्रमोद के गांव के तीस परसेंट लड़के सरकमसीजन करवा चुके हैं और उन्हें अच्छा फील होता है, ना कोई इन्फेक्शन और ना कुछ तकलीफ़ है। प्रमोद की मम्मी एडवाइस करती हैं कि सरकमसीजन सभी को कराना चाहिए, फुल नहीं तो हाफ करवाना चाहिए। ऐसा था प्रमोद का एक गर्मी का एक्सपीरियंस। तो गाइस, आपको प्रमोद की स्टोरी कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और ये एक प्रमोद की ही दूसरी स्टोरी है, इसे भी हम सुना देते हैं। ये कहानी Pramood dalai के छोटे चाचा के बेटे की है, जिसका खतना 11 साल की उम्र में हुआ था। ये नए टाइप का सरकमसीजन था जिसे जेड एस आर सरकमसीजन कहते हैं। ये सर्जरी पाँच मिनट में ख़त्म हो जाती है और उसी दिन डिस्चार्ज भी मिल जाता है। और प्रमोद का भाई का दिन Z Z S R circumcision के बाद नॉर्मल दिनों के जैसा ही बीता। सरकमसीजन के छः महीने बाद स्किन के पास सफ़ेद और काले रंग, काले रिंग जैसा हो गया था। तो प्रमोद के चाचा के बेटे ने बड़ी मम्मी को बताया कि स्किन कलर कैसा दिख रहा है। तो फिर बड़ी मम्मी ने घरेलू नुस्खा, नुस्खा का इस्तेमाल किया। प्रमोद की बड़ी मम्मी डेली उस स्किन पर नारियल तेल पानी में हल्दी मिलाकर सुबह और रात को उस स्किन पे लगाती थी। उसके बाद करीब दो महीने में वो स्किन कलर नॉर्मल हो गया। अब स्किन नॉर्मल दिखती है। तो गाइज़, किस किस का जेड एस आर सरकमसीजन हुआ है कमेंट में बताइएगा। और ये भी बताइएगा कि आपको Pramood dalai की और उसकी फैमिली की ये स्टोरी कैसी लगी। तो स्टोरी यहीं ख़त्म होती है। और आप सब मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारे हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और आप सबके पास भी कोई स्टोरी हो तो आप अपनी स्टोरी हमें ईमेल कर सकते हैं। ईमेल हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐड कर चुके हैं, तो आप वहाँ से चेक करके हमें ईमेल कर दीजिएगा। ओके।